ताज़ा खबरों के लिए हमारे आरआरसी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
बार्शी टाकली तहसील के अंतर्गत आने वाले दोनद में काटेपुर्णा नदी में दो दिन पहले एक महिला डूब गई थी, जिसे खोजने के लिए सर्च ऑपरेशन चलाया गया था। घटना के तीसरे दिन महिला की लाश को खोजने में सफलता मिली। बार्शी टाकली तहसील के ग्राम दोनद आसरा के काटेपुर्णा नदी में 29 मार्च को एक महिला डूब गई थी, जिसकी लाश 31 मार्च को मिली। महिला के डूबने की सूचना बार्शी टाकली के थानेदार ने संत गाड़गे बाबा आपातकालीन खोज व बचाव पथक को दी थी, जिसके बाद संत गाड़गे बाबा आपातकालीन दल और स्थानीय नागरिकों द्वारा काटेपुर्णा नदी में डूबी महिला की तलाश कर रहे थे। दो दिनों तक लगातार खोज अभियान चल रहा था, परंतु काटेपुर्णा नदी में 30 से 35 फुट पानी होने के कारण और महिला के डूबने की जगह निश्चित नहीं होने के कारण दल को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था, जिसके बाद 31 मार्च को महिला की लाश फूलकर बाहर आ गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक महिला यह मालेगांव तहसील के ग्राम वाकलवाड़ी निवासी 45 वर्षीय रत्नमाला मेटांगे है, जो दोनत खुर्द में कार्यक्रम में शामिल होने आई थी। इस दौरान दो महिला आसरा माता मंदिर से लगकर काटेपुर्णा नदी में नहाने के लिए उतरी थी, परंतु नदी में पानी अधिक होने के कारण इस महिला की डूबने से मौत हो गई थी। आगे की जांच बार्शी टाकली पुलिस कर रही है।